Welcome to English Baba channel class 11th English Hornbill book से चैप्टर नंबर 5 है the ailing planet. आज हम करेंगे इसके mcq, तो जल्दी से वीडियो को लाइक कर दो। आई होप चिल्ड्रन आपने वीडियो को लाइक कर दिया है और अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर दो सो that आपको हमारे सारे अपडेट्स मिलते रहे। क्वेश्चन नंबर 1 देखिए, which movement was started in 1972? 1972 में कौन सा मूवमेंट स्टार्ट हुआ? Green movement. According to the author, how is the world looking at the earth today? Author के हिसाब से जो संसार है अर्थ को कैसे दे, देख रहा है इन दिनों? लिविंग ऑर्गेनिज्म की तरह। What is the focus of the World Commission on Environment and Development? जो World Commission on Environment and Development है उसका फोकस क्या है? सस्टेनेबल डेवलपमेंट की तरफ है। What is the transcending concern? Transcending concern क्या है? सर्वाइवल ऑफ द प्लेनेट, यानी कि जो मदर अर्थ है उसका survival. Where is it written on zoo's cage the world's most dangerous animal? ये वाली बात कौन से जू के केज में लिखी हुई है, कहाँ पे लिखी हुई है कि यहाँ संसार का सबसे खतरनाक एनिमल जाम्बिया के एक जू में लिखी हुई है। Who has been named the world most dangerous animal in zoo? दुनिया का सबसे खतरनाक एनिमल किसको कहा गया है जू में? ह्यूमन बींग्स, यानी कि इंसानों को कहा गया है। Who is mister L K Jha? वो मेंबर हैं ब्रांड कमीशन के, सिविल सर्वेंट भी हैं और इकोनॉमिस्ट भी हैं। सो राइट आंसर है all of the above. Who says these words, we have not inherited this earth from our forefathers, we have borrowed it from our children. ये वाली बात किसने कही है कि हमें अपने फोर फादर्स यानी पूर्वजों से नहीं मिली अर्थ, हमें, हमने तो ये उधार ले रखी है अपने बच्चों से। ये वाली बात कहते हैं mister Lester Brown. According to Mister Brown, which one of the following is not a biological ecosystem of earth? Brown के हिसाब से बायोलॉजिकल इकोसिस्टम ऑफ अर्थ क्या नहीं है? आइलैंड्स नहीं है। What will happen to crops if the productivity of biological ecosystem hamper? Crops को क्या होगा अगर प्रोडक्टिविटी ऑफ बायोलॉजिकल इकोसिस्टम में कुछ खराबी आती है तो क्रॉपलैंड्स क्या होंगी? डिटोरिएट हो जाएंगी, खराब होंगी। According to the author, who is using wood for the most for cooking purpose? Author के हिसाब से जो वुड है, लकड़ियों का कौन यूज कर रहा है एज अ फ्यूल? जो पुअर नेशन है वो अभी भी लकड़ियां जला के खाना बना रहे हैं। What is the meaning of holistic and ecological view? Holistic और इकोलॉजिकल व्यू का क्या मतलब है? प्रिजर्वेशन ऑफ एनवायरनमेंट, ठीक है, किसी भी तरह से एनवायरनमेंट को प्रिजर्व किया जाए।
Which factor does the author find most strong in spoiling the environment? Author के हिसाब से जो फैक्टर इन्वायरमेंट को सबसे ज्यादा खराब कर रहा है वो क्या है? पॉपुलेशन एक्सप्लोजन, बढ़ती हुई जनसंख्या। What does article 48A of Indian constitution से? जो इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन का आर्टिकल 48 है वो क्या कहता है? Protection and improvement of environment, ये कहता है। How much forest land is vanishing from the earth every year? कितने फॉरेस्ट हर साल कम होते जा रहे हैं अर्थ से? 40 to 50 million acre. What does UN study of environment made through aerial photography says? तो एरियल फोटोग्राफी के थ्रू ये वाली बात पता चलती है क्या earth health has reached critical stage, मतलब अर्थ की हालत बहुत ज्यादा खराब हो चुकी है। Which is the best contraceptive to save environment according to author? और अगर ऑथर के हिसाब से अर्थ को बचाना है तो सस्टेनेबल डेवलपमेंट करना होगा और इसके अलावा हमको क्या करना होगा? पॉपुलेशन पे कंट्रोल करना होगा। सो राइट आंसर होगा both A and C. Children अभी तक यार इस वीडियो को एक लाइक नहीं किया ना तो लाइक कर देना, आपके एक लाइक से एक सब्सक्राइब से बहुत मोटिवेशन मिलता है। मैं 3 तक काउंट करूंगा चिल्ड्रन, प्लीज वीडियो को लाइक कर देना। 1 2 3। आई होप चिल्ड्रन आपने वीडियो को लाइक कर दिया है, चैनल को सब्सक्राइब कर दिया है। When did the green movement start? कब हुआ था? लगभग 25 साल पहले स्टार्ट हुआ था। Where was the first nation wide green party founded? Nation wide green party कहाँ फाउंडेड हुई? न्यूजीलैंड में। What did the sign in the zoo in Alaska read? Alaska में जो के जू में जो साइन है वो क्या लिखा हुआ है? The world's most dangerous animal. What is the concept of sustainable development? Sustainable development का कॉन्सेप्ट क्या है? Development that meets the needs of present without compromising the ability of future generation. मतलब आज की जरूरतें भी पूरी हो जाएं और आने वाली जनरेशन को भी रिसोर्सेज मिलते रहें। What form of the foundation of the global economic system according to Lester Brown? Lester Brown के अकॉर्डिंग जो फाउंडेशन है ग्लोबल इकोनॉमिक सिस्टम का वो है fisheries, forest, grasslands and croplands. What is the sustainable development used by the World Commission on Environment and Development 1987 में? Who wrote the book The Global Economic Prospect? ये बुक किसने लिखी है? लेस्टर आर ब्राउन ने। Every 4 days the world population increases by 1 million. हर 4 दिन में वर्ल्ड की पॉपुलेशन 1 मिलियन और बढ़ जाती है। Who said tropical forest are the power house of evolution? Doctor Myers ने ये वाली बात कही है। What is the transcending concern क्या है कि कैसे सर्वाइवल होगा इस प्लेनेट का। Where was the message the world most dangerous animal? ये कहाँ पे लिखा हुआ है? एक जू है उसके मिरर पे लिखा हुआ है।
What happens to the forest in poor countries? They are cut down for fuel. Poor countries में जो फॉरेस्ट है उनको काटा जा रहा है लकड़ी के लिए। इस लास्ट क्वेश्चन का आंसर आप मुझे दोगे कमेंट सेक्शन में। Where was the message the world's most dangerous animal written in the zoo? अभी हमने पढ़ा भी था, कहाँ पे लिखा हुआ है ये वाला मैसेज? बोर्ड पे लिखा हुआ है, मिरर पे लिखा हुआ है, वुड पे लिखा हुआ है, या बार्क ऑफ द ट्री पे कि दुनिया का सबसे खतरनाक एनिमल ये है। ठीक है, आप चाहो तो अपने आंसर में ए बी सी या डी लिख देना, मैं समझ जाऊंगा, देखूंगा कितने बच्चे राइट आंसर देंगे। आई होप मेरा ये छोटा सा वीडियो आपको बहुत अच्छा लगा होगा। प्लीज वीडियो को लाइक कर देना, चैनल को सब्सक्राइब कर देना। अब हम मिलते हैं अगले वीडियो में। Bye bye.